हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर भुवनेश्वर सुथार, मांगीलाल बागड़ी राजकीय महाविद्यालय नोखा से। आज हम अध्ययन करेंगे कोणीय फलन के लिए अवकलन समीकरण और गोलीय harmonics, solution of angular function differential equation and spherical harmonics. एकल इलेक्ट्रॉनी परमाणु के लिए हमने गोलीय निर्देशांक में श्रोडिंगर समीकरण को लिखा और उसको हल करने के लिए चरों की पृथक्करण विधि का उपयोग करते हुए त्रिज्यीय समीकरण और गोलीय चर आर और थीटा, सॉरी थीटा और फाई पर डिपेंडेंट इक्वेशंस अवकलन समीकरण हमने प्राप्त किया। आर और थीटा गोलीय निर्देशांकों पर निर्भर करने वाला जो समीकरण है, जो फंक्शन है वाई, वह गोलीय हार्मोनिक्स कहलाता है। गोलीय हार्मोनिक्स के सॉल्यूशन फाइंड आउट करने के लिए हमने इस समीकरण जो वहाँ पर ज्ञात किया था, इसमें वेव फंक्शन फाई को थीटा और फाई पे डिपेंडेंट वेव फंक्शन के गुणनफल के रूप में उपयोग किया और इस समीकरण में मान रखकर हमने फाई और थीटा पे dependent separate equations find out करी थी। उन इक्वेशंस का सॉल्यूशन भी हमने देखा था। फाई डिपेंडेंट इक्वेशन का सॉल्यूशन हम देख चुके हैं। फाई डिपेंडेंट जो इक्वेशन थी फाई वेव फंक्शन के लिए, उसका मान one upon root two pi e की पावर आयोटा एम फाई के तुल्य था, जहां पर एम का जो मान है वह zero plus minus one plus minus two इत्यादि इंटीजर नंबर्स पॉसिबल थे। अब थीटा पे डिपेंडेंट जो पार्ट था, थीटा पे डिपेंडेंट जो इक्वेशन थी, इस इक्वेशन को हल करने के लिए हमने कुछ रिप्लेसमेंट किए हैं। सबसे पहले कॉस थीटा को हमने x माना है, तो one minus x square theta sine square theta हो जाएगा। तो हमारे पास del phi capital phi upon del theta जो है, del phi upon del x, del x upon del theta के तुल्य होगा। इसका मान minus one upon sine theta del upon del x के तुल्य होगा। तो one upon sine theta del upon del theta का जो मान है वह minus one upon del x के तुल्य है। तो ये जो रिप्लेसमेंट है इसको करने के पास के अलावा हमारे पास में sine theta del capital theta upon del theta equal to minus sine square sine square theta del phi upon del x equal to minus one upon one minus x square del theta upon del x के तुल्य होगा। इनका उपयोग करने के पश्चात समीकरण जो चार है उसका फॉर्म कुछ इस प्रकार से बन जाएगा।
Del upon del x one minus x square del theta upon del x plus L into L plus one minus m square upon one minus x square theta. X का जो मान है, इस समीकरण को यदि डिटेल से स्टडी करें तो x का जो मान है प्लस माइनस वन के बीच में वेरी करता है। तो थीटा का मान जीरो से पाई के बीच में वेरी करेगा और x की जो परास है कॉस थीटा की प्लस माइनस वन के बीच में होती है। तो यहाँ से हमने कंडीशन फाइंड आउट कर ली और ये जो समीकरण हमारे पास में अब बनती है one minus x square del square upon del x square minus two x del upon del x plus L into L plus one minus m square upon one minus x square theta equal to zero. ये जो समीकरण है वह सहचारी लेजेंड्रे अवकलन समीकरण है और इसका जो हल है वह सहचारी लेजेंड्रे बहुपद के रूप में एक फलन होता है, वह प्राप्त होता है। इस समीकरण का जो हल है वो थीटा हमारे पास में normalisation coefficient N L M से डिफाइन करते हैं, पी एल एम एक्स के रूप में मिलता है, जहां पर एक्स जो है चर जो है एक्स का फंक्शन है, तो एक्स की फॉर्म में अगर यूज करें तो एक्स का मान रख देंगे। एक्स माना था हमने कॉस थीटा, तो हमने यहाँ पे यूज कर लिया, ये कॉस थीटा की फॉर्म में हमारे पास में, थीटा की फॉर्म में हमारे पास में सॉल्यूशन मिल गया। यहाँ पर जो फंक्शन है पी एल एम पे डिपेंड करता है, यह सहचारी लेजेंड्रे बहुपद कहलाता है। और नॉर्मलाइजेशन कंडीशन, प्रसामान्यकरण प्रतिबंध का उपयोग कर हम नॉर्मलाइजेशन कोफिशिएंट का मान ज्ञात कर सकते हैं और इसका जो मान प्राप्त होता है वह दो अलग अलग केस में, एक है m greater than equal to zero यानी पॉजिटिव नंबर्स के लिए जीरो के लिए, और एक m less than zero negative numbers के लिए। दो कंडीशन में अलग अलग नॉर्मलाइजेशन कोफिशिएंट की वैल्यू आती है। पॉजिटिव और जीरो के केस में वैल्यू मिलती है माइनस वन की पावर m ब्रैकेट में two L plus one L minus m का factorial upon two L plus M का फैक्टोरियल की पावर माइनस हाफ। नेगेटिव के केस में इसकी वैल्यू मिलती है two L plus one L minus mod of m का factorial divided by two upon L plus mod of m का फैक्टोरियल की पावर हाफ। ये जो वैल्यूज है वो आ, हमको रिलेट करके वैल्यूज फाइंड आउट करते हैं एक जनरल टर्म्स की फॉर्म में। एल जो है उसका मान मॉड ऑफ एम के या तो बराबर होगा या बड़ा होगा, तो एल और एम के जो वैल्यूज है वो two L plus one possible values होती है और इसके मान minus L, minus L plus one, minus L plus two, minus L plus three up to zero, then one two three four up to L.
ये पॉसिबल मान है जिनको हम उपयोग कर सकते हैं। तो हमारे पास में कंप्लीट वेव फ़ंक्शन जो है थीटा और वाई जिसको हम गोलीय हार्मोनिक्स कहते हैं, इसका मान आ गया जो एल और एम पे डिपेंड करेगा, इसका मान हमने यहाँ पे ज्ञात कर लिया one upon root two pi N L M, जिसका मान हम ज्ञात कर चुके हैं P L M cos theta E की पावर आयोटा एम फाई। ये गोलीय हार्मोनिक्स फ़ंक्शन कहलाता है और इसका कंप्लीट फॉर्म हमने पॉजिटिव और ज़ीरो वैल्यूज़ के लिए यहाँ पे लिख लिया और नेगेटिव वैल्यूज़ के लिए जो है यह एक स्पेशल कंडीशन को रिप्रेजेंट करता है। मॉड की फॉर्म में हमने लिया था तो नेगेटिव केस में अगर m को माइनस एम से रिप्लेस कर दें तो ये इक्वेशंस यूज की जा सकती है। तो फाई स्फेरिकल हार्मोनिक फ़ंक्शन की जो वैल्यू होती है माइनस वन की power m two L plus one bracket में एल माइनस एम का factorial divided by four pi L plus M का फैक्टोरियल की power half P L M cos theta e की पावर आयोटा एम थीटा। और ऋणात्मक मानों के लिए y फ़ंक्शन जो है माइनस वन की power m y star iota L minus m theta phi का फ़ंक्शन होता है। और नॉर्म नॉर्मलाइजेशन कंडीशन प्रसामान्यकरण लांबे कंडीशन को अगर उपयोग करें तो ये हम मान ज्ञात कर सकते हैं। और इसके बाद हम आते हैं डिफरेंट जो स्टेट्स होती है energy states S P D F उनके लिए spherical harmonic फ़ंक्शंस की वैल्यूज़ हम यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। एल इक्वल टू ज़ीरो जिसे हम एस स्टेट से रिप्रेजेंट करते हैं, उसके लिए एम का मान केवल ज़ीरो पॉसिबल होता है। उस केस में वाई स्फेरिकल हार्मोनिक फ़ंक्शन का मान one upon root four pi के इक्वल होता है। एल इक्वल टू वन यानी पी स्टेट, उसके लिए एम के तीन मान पॉसिबल है, ज़ीरो और प्लस माइनस वन। ज़ीरो के लिए वैल्यूज मिलती है जिसको हम वाई एल की वैल्यू वन, एम की value zero, Y one zero के लिए थ्री अपॉन फोर पाई की पावर हाफ कॉस थीटा और प्लस माइनस वन के लिए जो वैल्यूज मिलती है तो minus plus two sorry three upon eight pi की power half sine theta e की power plus minus one phi. D के लिए L equal to two, D state के लिए एम की वैल्यूज पाँच पॉसिबल होती है, zero plus minus one plus minus two. Zero के लिए वैल्यूज मिलती है, फंक्शन आता है हमारे पास में three cos square theta minus one, two plus minus one के लिए साइन कॉस फ़ंक्शन आता है और प्लस माइनस टू के लिए जो फ़ंक्शन है वह साइन स्क्वायर थीटा के फॉर्म में मिलता है। इसको अगर ग्राफिकली रिप्रेजेंट करें तो हमारे पास में एस स्टेट स्फेरिकल होती है, पी स्टेट जो है वो डम्बल शेप होती है और डी स्टेट के लिए डबल डम्बल शेप स्टेट हमें मिलती है। तो यह ध्रुवीय निर्देश तंत्र में हमने डिफरेंट स्टेट्स को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो ये था हमारा spherical harmonics फंक्शन जो हम किसी भी एनर्जी स्टेट्स के लिए फाइंड आउट करते हैं। धन्यवाद। Thank you.